हेलो गाइज, आपका स्वागत है मेरी एक और न्यू वीडियो के अंदर। तो आप यूट्यूब पर बहुत सर्च कर रहे होगे कि face smooth, oil paint, bokeh effect, background को ब्लर करना, फोटो एडिटिंग कैसे करें, और वो भी सैंड टून के अंदर। आपको नहीं आ रहा समझ में तो वीडियो स्क्रीन पे देखो और फोटो देख सकते हो। कुछ इस प्रकार का मैंने एडिट करा है। वीडियो पूरे तरीके से देखना एंड तक। वीडियो का थोड़ा भी पार्ट आपको अच्छा लगता है तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना है। चलिए बिना देरी वीडियो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। अपनी फोटो को पहले पिक्सार्ट एप्लीकेशन में ओपन कर लेना। पिक्सार्ट एप्लीकेशन अगर आपके पास नहीं है तो आपको टेलीग्राम पे दे दिया, जाके डाउनलोड कर लेना है। टूल पे क्लिक कर देना, आपको यहाँ से ऑब्जेक्ट वाले ऑप्शन पे यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, ब्राइटनेस को बढ़ाना हल्का सा देख सकते हो। कॉन्ट्रास्ट आपको मिल जाएगा, कॉन्ट्रास्ट को आपको हल्का सा बढ़ा लेना है। सैचुरेशन आपको मिल जाएगा, सैचुरेशन आप स्क्रीन पे देख सकते हो, हल्का सा माइनस करा मैंने। शैडो आपको यहाँ पर मिल जाएगा, हल्का सा शैडो बढ़ा लेना है। हाईलाइट आपको मिल जाएगा, हाईलाइट को आपको थोड़ा सा एडजस्ट करना है, जैसे मैंने माइनस कर दिया पैंतीस परसेंट। क्लैरिटी पे जाना, आपको क्लैरिटी को पंद्रह परसेंट के करीब आपको यहाँ पर रख देना है। रखने के बाद आपको यहाँ से कर देना है डन। बिफोर एंड आफ्टर आप देख सकते हो फोटो में आपको थोड़ा जो भी ऑब्जेक्ट रहता है फोटो का लाइटिंग वाइटिंग हमने सेट कर दिया है। टूल पे जाना है, दोबारा आपको ऑब्जेक्ट वाले ऑप्शन पे यहाँ से जाना है। सैचुरेशन को आपको क्या करना है, यहाँ पर माइनस कर देना है। ब्राइटनेस को यहाँ पर सत्रह परसेंट, हाईलाइट आप देख सकते हो स्क्रीन पे यहाँ पर तीस परसेंट बढ़ा लिया। सैचुरेशन को हल्का माइनस करा है। इरेज वाले आइकन पे आपको यहाँ से क्लिक करना है। अब आपको यहाँ से इन्वर्ट पे क्लिक कर देना है। फोटो को जूम करना है और अच्छे तरीके से अपने फेस को आपको गोरा कर लेना है। तो यहाँ पर मैं अच्छे तरीके से ब्रश को चलाऊंगा, अपने फोटो को साफ करूंगा। जितना भी हमारा फेस पे जितना भी देख सकते हो डार्क सर्कल है, ये सारा हमारा साफ हो जाएगा। फोटो बिल्कुल अच्छे तरीके से हमारा साफ हो जाएगा। तो थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट कर लेना है। मैं इसको यहाँ पर अच्छे तरीके से कर लेता हूँ। तो देख सकते हो मैं इसको परफेक्ट तरीके से यहाँ पर कर लेता हूँ। आपको अपनी फोटो में थोड़ा सा टाइम देना है, जब ही आपका फोटो परफेक्ट तरीके से होएगा। और जो मैंने यहाँ पर थंबनेल पे दिखाया है वही आपको एडिट करके दिखाऊंगा। कोई फेक वीडियो नहीं है। बहुत भाई आपको थंबनेल में दिखाते और कुछ है और वीडियो के अंदर दिखा देते और कुछ है, तो इसलिए वीडियो को मेरा पूरा देखना एंड तक, जब ही आपको यहाँ पर समझ में आएगा। इतना होने के बाद आपको राइट पे क्लिक कर देना है और फोटो को कर लेना डन। हमारा फोटो देख सकते हो पहले से कितना अच्छे तरीके से साफ यहाँ पर हो गया है, फोटो गोरा भी हो गया है। बिफोर एंड आफ्टर आप देख सकते हो। अब आपको क्या करना है, रिटच वाले ऑप्शन पे यहाँ से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर आपको मिल जाएगा एक मेकअप का ऑप्शन, इस पर आपको यहाँ से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से लिप्स वाला कलर सेलेक्ट कर देना है।
कलर करने के बाद आपको अमाउंट को 100% यहाँ पर रख देना है। राइट पे आपको क्लिक कर देना है, दोबारा आपको राइट पे क्लिक कर देना है। टूल वाले ऑप्शन पे आपको दोबारा यहाँ से चले जाना है। जाने के बाद ऑब्जेक्ट पे आपको यहाँ से दोबारा क्लिक कर देना है। सैचुरेशन को 100% आपको यहाँ पर माइनस कर देना है। माइनस के बाद कॉन्ट्रास्ट को हल्का सा बढ़ा लेना है, जितना मैं स्क्रीन पे बढ़ा रहा हूँ। शैडो पे जाना है, शैडो आप स्क्रीन पे देख सकते हो, माइनस कर लेना है 34%। हाईलाइट को आपको माइनस कर देना है। और अब आपको यहाँ से इरेज वाले आइकन पे क्लिक करना है और अपने फेस पे से जितना भी ये डार्क इफेक्ट हमारा आया है इसको आपको यहाँ से इरेज कर देना है। पिक्सार्ट एप्लीकेशन मैंने टेलीग्राम पे दिया, आप जाके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। वीडियो को आपको पूरा देखना है तभी आप समझ में पाओगे कि आप मैंने ये फोटो कैसे एडिट करा है। अगर आपको सीबी एडिटिंग वगैरह सीखना है और फ्री में प्रीसेट चाहिए तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो। हमारा यहाँ कंप्लीट हो गया है, इसको आपको कर देना है डन। बिफोर एंड आफ्टर हमारा फोटो देख सकते हो कितना अच्छा यहाँ पर लग रहा है। इफेक्ट वाले ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ से कलर्स वाले ऑप्शन पे जाएंगे, कलराइज को आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है। अब आपको ऊपर इरेज वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। फोटो को आपको यहाँ पर जूम कर लेना है और परफेक्ट तरीके से अपने फेस पे से जितना भी है इस सैंड टोन का इफेक्ट आ रहा है अपने फेस से और हेयर से आपको इसको परफेक्ट तरीके से इरेज यहाँ पर कर देना है। मैं वीडियो को थोड़ा सा फास्ट कर देता हूँ क्योंकि आपको दिक्कत ना हो, ज़्यादा लंबी वीडियो ना हो। आपको फ़ोटो में अपने थोड़ा टाइम देना है, आपको कुछ छोड़ना नहीं है, तो इसलिए आपको स्टेप बाय स्टेप इसको करना है। देख सकते हो मैंने यहाँ पर कर दिया इसको बिफोर एंड आफ्टर। अब कितना अच्छा लग रहा है। अब आपको क्या करना है, ड्रॉ वाले ऑप्शन में जाना है। यहाँ से आपको थ्री डॉट पे क्लिक करके फोटो को कर लेना है सेव। सेव करने के बाद आपको मोर वाले ऑप्शन पे यहाँ से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर फोटो रूम एप्लीकेशन होती है जो अगर आपके पास नहीं है तो मैंने टेलीग्राम पे दिया, आप जाके डाउनलोड कर सकते हो। आपका नेट ऑन होना चाहिए और ऑटोमेटिक आपका फोटो देख सकते हो बैकग्राउंड यहाँ पर रिमूव हो जाएगा। हम यहाँ से बैकग्राउंड को ब्लर करेंगे, वो भी जस्ट वन क्लिक के अंदर। तो अब आपको क्या करना है, आप देख सकते हो नीचे की तरफ आपको एक ब्लर का ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पर। तो आपको क्या करना है, इस ब्लर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको लेयर वाला ऑप्शन आपको मिल जाएगा। लेयर पे आपको यहाँ से क्लिक करना है, बैकग्राउंड पे आपको यहाँ से क्लिक कर देना है। नीचे आपको ब्लर का एक एरो मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करके गैसन ब्लर सेकंड नंबर का सिलेक्ट करके अमाउंट को 100% आपको यहाँ पर रख देना है। अब आपको क्या करना है, शेयर वाले आइकन पे यहाँ से क्लिक करना है, फोटो को यहाँ से शेयर कर देना है पिक्सार्ट एप्लीकेशन के अंदर। यहाँ पर हमको एक बोके इफेक्ट की पीएनजी को लगाना है, तो उसके लिए आपको ऐड फोटो में चले जाना है। जाने के बाद आपको एक बोके इफेक्ट पीएनजी दूंगा, उसको यहाँ पर आपको ऐड कर लेना है।
साइज को आपको यहाँ पर फुल कर देना है, देख सकते हो जैसे मैंने साइज को फुल कर दिया है। ब्लेंड ऑप्शन पे जाना है, स्क्रीन पे आपको यहाँ से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप या इसको ऐड पे भी सिलेक्ट कर सकते हो। इरेज वाले आइकन पे आपको यहाँ से क्लिक करके अपने फेस पे से जितना भी ये बोके इफेक्ट आ रहा है इसको आपको परफेक्ट तरीके से इरेज कर देना है। हमें सिर्फ इसे बैकग्राउंड के अंदर रखना है तो हम इसे सिर्फ बैकग्राउंड में यहाँ पर रखेंगे। हो गया हमारा, देख सकते हो परफेक्ट तरीके से। अब आपको ऊपर राइट वाला ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर आपको यहाँ से क्लिक कर देना है। अगेन आपको यहाँ पर राइट पे क्लिक कर देना है। बिफोर एंड आफ्टर आप देख सकते हो। फोटो को एचडी अगर आपको करना है तो आपको टूल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पर एआई इनहेंस का एक ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। आपका फोटो बिल्कुल एचडी में यहाँ पर हो जाएगा। तो थोड़ा सा आपको वेट कर लेना है। वेट करने के बाद आपको फोटो एचडी में हो जाएगा। अगर आपके पास एआई इनहेंस का ऑप्शन नहीं है तो टेलीग्राम पे पिक्सार्ट दे दिया, जाके डाउनलोड कर लेना। अब आपको यहाँ पर अमाउंट को 100% यहाँ पर रख देना है। देख सकते हो स्क्रीन पे यहाँ पर 70 है इसका अमाउंट, हम इसे 100% रखेंगे। और रखने के बाद आपको क्या करना है, ऊपर राइट वाला ऑप्शन आपको मिल जाएगा, राइट पे क्लिक करके अपने फोटो को आपको डन कर लेना है। डिस्क्रिप्शन में आपको सारी पीएनजी मिल जाएगी, जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। और वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।